हेलो दोस्तों, मैं हूं Travel Dude Hasan और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ओशियनिक कंट्रीज के बारे में। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हम तो इतने बड़े बड़े देशों में रहते हैं जहां से हर चीज़ की इतनी अच्छी कनेक्टिविटी है, लेकिन कुछ लोग ऐसे देशों में भी रहते हैं जहां कुछ भी लाने ले जाने के लिए कई हज़ारों किलोमीटर समुद्र की यात्रा करनी होती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ओशियनिक कंट्रीज़ के बारे में। ये कुछ ऐसी कंट्रीज है जो वर्ल्ड मैप पे भी बहुत ज़्यादा जूम करके नज़र आएगी, वरना तो आपको नज़र ही नहीं आएगी। इनको वर्ल्ड मैप पे देखना कुछ इस तरह है जैसे घास के मैदान में कोई सुई, और इनको देखकर ऐसा लगता है जैसे इनको भगवान ने शुरू से ही क्वारंटाइन करके रखा हो। ये देश चारों तरफ से पानी से घिरे हुए होते हैं, ना ही पड़ोसी की चिकचिक और ना ही पॉल्यूशन, मगर इनको ग्लोबल वार्मिंग का सबसे ज़्यादा खतरा भी है। इनमें से कई देशों के बड़े बड़े हिस्से पानी के अंदर विलुप्त भी हो चुके हैं और साइंटिस्ट कहते हैं कि इनकी उम्र अब बहुत कम बची है। जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है उस हिसाब से अगले 50 सालों में शायद इनमें से कुछ देश पूरी तरह से पानी के अंदर चले जाए। तो इससे पहले ये गायब हो जाए, हम आपको बताते हैं 10 सबसे खूबसूरत ओशियनिक देशों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Number 10, Nauru. Vatican City और मोनाको के बाद दुनिया का तीसरा सबसे छोटा और ओशियनिक कंट्रीज में सबसे छोटा सा देश है नाउरू, जिसको पहले प्लीजेंट आइलैंड के नाम से भी जाना जाता था। ये देश सेंट्रल पैसिफिक ओशन में स्थित है। ये देश अपने से 4500 किलोमीटर दूर स्थित ऑस्ट्रेलिया पर पूरी तरह से निर्भर है। इसका एरिया कुल 21 स्क्वायर किलोमीटर का है। इतना छोटा कि भोपाल जैसे शहर में भी 15 नाउरू देश आ जाए। और यहाँ पर करीबन 11,000 लोग रहते हैं, जो कि वेटिकन सिटी के बाद दुनिया का दूसरा सबसे कम पॉपुलेशन वाला देश है। यहाँ पे चलने वाली करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, जो कि हमारे इंडियन रुपीस में 54 रुपए की पड़ेगी। Number 9, Federated States of Micronesia. Western Pacific Ocean में फिलीपींस से 2900 किलोमीटर और ऑस्ट्रेलिया से 3400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित इस देश को सिर्फ माइक्रोनेशिया के नाम से भी जाना जाता है। 1986 में इसने कॉम्पैक्ट ऑफ फ्री एसोसिएशन को साइन करके अमेरिका से अलग एक देश बना। यहाँ की टोटल पॉपुलेशन है 1,13,000 और ये देश 702 स्क्वायर किलोमीटर में फैला है और जो कि हमारे बेंगलोर शहर के बराबर है। यहाँ पे चलने वाली करेंसी यूएस डॉलर है, जो कि भारतीय मूल्य में 75 रुपए की पड़ेगी। Number 8, Tuvalu. Pacific Ocean के पॉलिनेशिया रीजन में पड़ता है ये बेहद ही छोटी सी कंट्री। ये इतनी छोटी है कि आप रोड के दोनों तरफ ही कंट्री के एंड्स देख सकते हैं। ये दुनिया का चौथा सबसे छोटा देश है, जहाँ की पॉपुलेशन करीबन 12,000 है और ये देश 26 स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। मतलब हमारे भारत की राजधानी दिल्ली में भी 60 टुवालू जैसे देश समा जाए। यहाँ की चलने वाली करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, जो कि भारतीय रुपए में हमें 54 रुपए की पड़ेगी। Number 7, Kiribati.
ये देश सेंट्रल पैसिफिक ओशन पर स्थित है, जिसे रिपब्लिक ऑफ किरिबाती भी कहते हैं। ये देश 32 कोरल एटोल्स से मिलकर बना है और इसे 1979 पे यूके से आज़ादी मिली थी। इस देश में कुल 1,10,000 लोग रहते हैं, जिसका एरिया 811 स्क्वायर किलोमीटर का है, जो कि हमारे बेंगलोर शहर से सिर्फ 100 स्क्वायर किलोमीटर ही ज़्यादा है। और यहाँ पर भी आपको ऑस्ट्रेलियन डॉलर नाम की करेंसी ही मिलेगी, जो कि भारतीय मूल्य में आपको 54 रुपये की पड़ेगी। नंबर 6, पलाऊ। ये वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में स्थित एक छोटा सा देश है, जिसको रिपब्लिक ऑफ पलाऊ भी कहते हैं। ये 340 छोटे छोटे आइलैंड का एक समूह है, जिसका कैपिटल है निगेरलमुंड। इसको 16वीं शताब्दी में स्पेनिश ने ढूंढा था और 1898 में इसे जर्मनी को बेच दिया। फिर वहाँ से यूएसए के कब्जे में गया और आखिरी में 1994 में इसने भी कॉम्पैक्ट ऑफ फ्री एग्रीमेंट के तहत यूएसए से आज़ादी ली। ये पूरा देश करीबन 460 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, जो कि हमारे जयपुर शहर के बराबर है। यहाँ की टोटल पॉपुलेशन सिर्फ 18,000 है और यहाँ पर चलने वाली करेंसी यूएस डॉलर है, जो कि भारतीय मूल्य में 75 रुपये की पड़ेगी। नंबर 5, बहामास। बहामास को कॉमनवेल्थ ऑफ बहामास के नाम से भी जाना जाता है, जो कि अमेरिका के शहर मियामी से 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। बहामास पूरे नॉर्थ अमेरिका का यूएसए और कनाडा के बाद तीसरा सबसे अमीर देश है, जो ज़्यादातर टूरिज्म और अपने फाइनेंशियल सेक्टर पर डिपेंड करता है। इस देश का टोटल एरिया 13,878 स्क्वायर किलोमीटर है, जो कि हमारे नागालैंड राज्य से भी कम है। यहाँ पे चलने वाली करेंसी है बहामियन डॉलर, जो भारतीय मूल्य में 75 रुपये में पड़ेगी। बहामास की टोटल पॉपुलेशन सिर्फ 4 लाख है। नंबर 4, सेशेल्स। सेशेल्स, जिसको रिपब्लिक ऑफ सेशेल्स भी कहा जाता है, एक देश है जो कि इंडियन ओशन में है। बेसिकली ये कंट्री 115 आइलैंड का ग्रुप है। इस कंट्री की सबसे बड़ी सिटी विक्टोरिया है, जो कि इसकी कैपिटल भी है। ये अफ्रीका से 1500 किलोमीटर की डिस्टेंस पे पड़ता है। ये आइलैंड वर्ल्ड के सबसे ब्यूटीफुल ट्रॉपिकल आइलैंड डेस्टिनेशन में से एक है। इस पूरे देश का एरिया करीबन 460 स्क्वायर किलोमीटर है, जो कि करीबन हमारे जयपुर शहर के बराबर है और यहाँ पर करीबन 1 लाख लोग रहते हैं। सेशेल्स में सेशोलियोस, क्रियोल, इंग्लिश और फ्रेंच नामक भाषा बोली जाती है और यहाँ की करेंसी सेशेलियोस रुपी है, जो कि भारतीय मूल्य में 4 रुपये 20 पैसे की पड़ेगी। सेशेल्स आजकल बहुत फेमस हो रहा है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया से काफ़ी ज़्यादा हनीमून कपल्स अपना हनीमून मनाने के लिए सेशेल्स में जाते हैं। नंबर 3, मॉरिशस। मॉरिशस को रिपब्लिक ऑफ मॉरिशस भी कहा जाता है। ये एक आइलैंड नेशन है इंडियन ओशन पर। यहाँ की लैंग्वेज इंग्लिश और फ्रेंच है। आपको जानकर ये हैरानी होगी इस पूरे देश के एरिया सिर्फ 2040 स्क्वायर किलोमीटर का है, जो कि हमारे देश के सबसे छोटे राज्य गोवा का भी आधा है। यहाँ की कैपिटल और सबसे बड़ी सिटी पोर्ट लुइस है। यहाँ पे करीबन 13 लाख लोग रहते हैं और इस देश की करेंसी मॉरिशियन रुपीज़ है, जो कि भारतीय मूल्य में 1 रुपये 90 पैसे की पड़ेगी। यहाँ पे भारतीय मूल के लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है और अभी के जो प्राइम मिनिस्टर है मॉरिशस के, वो भी भारतीय मूल के ही है। मॉरिशस और भारत के अच्छे संबंध होने की वजह से भारतीयों को 60 दिन का वीज़ा ऑन अराइवल भी दिया जाता है।
नंबर 2, मालदीव्स। ये एक छोटा सा आइलैंड है साउथ एशिया में, इंडिया और श्रीलंका के साउथ वेस्ट में पड़ता है। यह अरेबियन सी पर स्थित है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है दिवेही। यहाँ की पॉपुलेशन करीबन 3,80,000 है, जिसकी कैपिटल है माले। इतने छोटे देश में हर साल करीबन 10 लाख लोग घूमने आते हैं। और आपने मालदीव्स का नाम कपल्स के मुंह से बहुत सुना होगा, क्योंकि इस देश को भी भारतीय कपल्स अपने हनीमून के लिए सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। यहाँ पे चलने वाली करेंसी है मालदीवियन रुपया, जो कि भारतीय मूल्य में 4 रुपये 86 पैसे की पड़ेगी। यह पूरा देश सिर्फ 300 स्क्वायर किलोमीटर का है, जो कि हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के बराबर है। Number 1, Fiji. Fiji Melanesia की एक आइलैंड कंट्री है, जिसमें करीब 330 से ज़्यादा आइलैंड है। फिजी को soft coral capital of the world के टाइटल से नवाजा गया है। फिजी में 40% भारतीय मूल के हैं, जिस वजह से इसे छोटा भारत भी कहा जाता है। और यहाँ की प्रमुख भाषाओं में हिंदी भी शामिल है। यहाँ का सबसे बड़ा शहर और फिजी की कैपिटल सूवा है। इसका टोटल एरिया 18,275 स्क्वायर किलोमीटर का है, जो कि हमारे केरल राज्य का आधा है। फिजी की करेंसी है फिजियन डॉलर, जो भारतीय मूल्य में 35 रुपये 18 पैसे की पड़ेगी। इसी के साथ साथ कुक आइलैंड्स, मार्शल आइलैंड सहित ऐसे कुछ देश हैं जो हमसे विनती कर रहे हैं कि अपने रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल करो, वरना यह देश पूरी तरह से पानी में खो जाएंगे। इसलिए जितना हो सके हमें रिन्यूएबल रिसोर्सेज का यूज़ करना चाहिए ताकि ग्लोबल वार्मिंग कम हो और ये देश बच सके, वरना नहीं तो ये देश डूबे इससे पहले इनको विजिट ही करी आइए, ताकि आपको पता तो चले कि ये कितने खूबसूरत देश हुआ करते थे। लेकिन हम चाहते हैं ये देश हमेशा ही बने रहे। तो ये थी कुछ बातें 10 सबसे खूबसूरत ओशियनिक कंट्रीज के बारे में। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.